Welcome student, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो मेरिट लिस्ट जारी हुई थी, आपकी अस्थायी मेरिट लिस्ट जारी हुई थी, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम आ रहे थे, तो उसका सॉल्यूशन कैसे किया जाए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, अभी तक भी देखिए आज इकतीस तारीख हो गई है, इकतीस मई हो गई है, लेकिन अभी तक भी Rpmc ने कोई नोटिस जारी नहीं किया है। तो आज लास्ट डेट है, तो फाइनली आपको करना क्या है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ताकि आप सेफ जोन में रह सको, क्योंकि अभी तक Rpmc ने नोटिस जारी नहीं किया है। इन लोगों का कोई भरोसा भी नहीं है कि मतलब ये कल जारी कर दे नोटिस की डेट, लास्ट डेट चली जा चुकी है। तो स्टूडेंट अभी आपको क्या करना है, पूरी बात मेरे ध्यान से सुनना, आज लास्ट डेट है, ये काम अभी करना है। जी हाँ बिल्कुल, इस वीडियो को देखने के बाद ही तुरंत ही करना है, क्योंकि ये आज लास्ट डेट है। यदि वरना आप क्या है, मतलब आप जो है एडमिशन से वंचित रह जाओगे, आपके डॉक्यूमेंट्स और मेरिट लिस्ट में अंतर पाया जाएगा और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का तो मेरिट लिस्ट में नाम ही नहीं आया। तो स्टूडेंट इसका सॉल्यूशन क्या है, आपने जो भी डिटेल उपलब्ध करवाई थी उसमें यदि मिस्टेक है तो उसका सॉल्यूशन क्या है, मेरिट लिस्ट में मिस्टेक है, डेट ऑफ बर्थ इत्यादि उसमें मिस्टेक है तो आपको करना क्या है। सो स्टूडेंट आज आज के दिन में ये काम करना है। तो अभी तक तो नोटिस जारी नहीं हुआ, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले पूरी बात ध्यान से सुनना। जिन भी स्टूडेंट्स के किसी भी प्रकार की मेरिट लिस्ट में प्रॉब्लम्स है वो पूरी बात ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स है, चाहे आपके डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम्स है, चाहे आपके खुद के नाम, मदर्स नेम, फादर्स नेम, या फिर आपके ट्वेल्थ या फिर टेंथ के प्रतिशत में प्रॉब्लम्स, या फिर आपके बैंक डिटेल या और अन्य प्रॉब्लम्स है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, किसी भी प्रकार की आपको प्रॉब्लम है उसके रिगार्डिंग सबसे पहले आपको वाइट पेज में एक एप्लीकेशन लिखनी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, प्योर वाइट होना चाहिए, जो ए फोर साइज का जो आपका आता है पेज मार्केट में ले लेना, वो वाइट पेज पर ही एप्लीकेशन होनी चाहिए। आपको उसके रिगार्डिंग, जैसे किसी स्टूडेंट के एग्जांपल दे रहा हूँ, डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम्स है तो डेट ऑफ बर्थ का सब्जेक्ट लगाकर एक एप्लीकेशन लिखना है। एप्लीकेशन तो आप लिख ही सकते हो स्टूडेंट्स, तो आपको एप्लीकेशन लिखना है और किसको लिखना है, Rpmc को, जी राजस्थान paramedical काउंसिलिंग जयपुर, जयपुर, इसको आपको एप्लीकेशन लिखना है और डेट आज की लगाना है इकतीस मई। जी हाँ बिल्कुल डेट भी लगाना है और अपने जो है हस्ताक्षर भी करनी है एप्लीकेशन में। आप जानते हो एप्लीकेशन कैसे लिखना है, या तो या मान लो डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम्स है या फिर किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है, उसके रिगार्डिंग आपको एप्लीकेशन फॉर्म लिख लेनी है। अब एप्लीकेशन फॉर्म लिखने के बाद में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी Rpmc ने दे रखी है, ये देखिए आप देख रहे होगे अपनी स्क्रीन पर, Rajasthan paramedical counselling at Gmail dot com.
ठीक है। तो इस ईमेल आईडी पर क्या करना है, एक तो मान लो वो एप्लीकेशन आपको लिखनी है, दूसरी बात एप्लीकेशन प्लस आपकी जो फॉर्म का प्रिंट आउट है वो प्लस आपका उससे संबंधित डॉक्यूमेंट्स, संबंधित डॉक्यूमेंट्स मतलब कोई भी प्रॉब्लम है उससे संबंधित ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी, ये तीनों तीनों चीज़ें आपको इस ईमेल पर मेल करनी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ये काम आप है जो ई मित्र की सहायता से करोगे तो बेस्ट रहेगा, ई मित्र की सहायता से या फिर आप साइबर कैफे की सहायता से भी ये काम कर सकते हो। अब देखिए इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म तो आप लिख ही लोगे, काफ़ी सारे स्टूडेंट एप्लीकेशन तो आप लिख सकते हो, काफ़ी सारे स्टूडेंट के पास क्या है फॉर्म जो प्रिंट आउट है वो नहीं होता है, तो प्रिंट आउट निकलवाने के लिए आपको जो है अपनी S S O I D पर जाना पड़ेगा, जहाँ से आपने फॉर्म भरा था वहाँ पर क्या हो सकता है आपके फॉर्म से संबंधित कुछ जानकारी मिले, उसे डाउनलोड करके यहाँ पर अटैचमेंट करना है, या फिर आपको क्या करना है प्रिंट आउट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्म नंबर सब आपको डाल देना है, वैसे प्रिंट आउट तो सबके पास होगा। दूसरी बात, आपको ये मान लो किसी के डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम है तो आपकी ट्वेल्थ की और ट्वेल्थ की मार्कशीट की वो लगानी है फोटोकॉपी और आधार कार्ड। अब मान लो आपके बैंक डिटेल में प्रॉब्लम्स है तो आपके बैंक बैंक की पासबुक की फोटोकॉपी यहाँ पर अटैचमेंट करनी है। कहने का मतलब है जो भी आपके मतलब जिस भी डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम्स है, मेरिट लिस्ट और यहाँ पर जिस डॉक्यूमेंट्स में अंतर आ रहा है उसकी यहाँ पर फोटोकॉपी लगानी है, फॉर्म का प्रिंट आउट लगाना है और आपको जो है एप्लीकेशन, इन तीनों को, यानी कि इन तीनों को जैसे आपको किस प्रकार भेजना है, यहाँ पर ये एप्लीकेशन हो गई, फिर सेकंड फर्स्ट पेज में एप्लीकेशन आ गई, सेकंड पेज में आपका फॉर्म का प्रिंट आउट और थर्ड पेज में ओरिजिनल आपका वो डॉक्यूमेंट्स। तो ये तीन चीज़ें आपको इस ईमेल पर भेजना है। लास्ट डेट आज इकतीस मई है, तो इस वीडियो को जो भी स्टूडेंट देख रहा है Rpmc का कोई भी मिस्टेक है तो इस ईमेल पर भेज देना आज। जी हाँ बिल्कुल, वरना आपका जो है मतलब आपका जो है सॉल्यूशन नहीं होगा स्टूडेंट। ये मैंने आपको सॉल्यूशन पूरा बता दिया है क्या करना है। इस वीडियो को लास्ट डेट इकतीस मई है, अभी देखना, अभी देखकर ये काम कर देना है। अगर आपने ये काम कर दिया तो आप बेफिक्र हो जाए, आपकी प्रॉब्लम्स जो है सॉल्यूशन हो जाएगी स्टूडेंट। तो ये इसका सॉल्यूशन है, आप अभी ये काम कर लीजिए इस वीडियो को देखने के बाद। हालांकि इसका नोटिस नया है, लेकिन मेरे अनुमान के अनुसार आपको जो है इस ईमेल पर आपको भेजना है। यदि कोई स्टूडेंट ऐसा नहीं करता है तो आप समझ लेना कि आपका जो है मतलब दस परसेंट ही चांस है कि आपका करेक्शन हो। तो स्टूडेंट आपको ये जो है कोई भी चांस नहीं लेना, इस ईमेल पर आपको भेज देना है स्टूडेंट। और कोई भी अपडेट आएगी तो आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर रखा होगा, तो स्टूडेंट ये काम कर लीजिए, बाकी आगे की अपडेट आपको मिलती रहेगी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।